हलो एब्रीवन मैं सुधा सिंग आइडल इंटिट्यूट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ इस समय हम लोग कारक पढ़ रहे हैं और कारक के अंतरकर हमारा कर्म कारक चल रहा है कर्म कारक में हम लोगों ने अभी तक कर्दुरीव शिप्तमम कर्मम और अकथितम्चा और अधिशीन अस्थासाम कर्म इन तिन सूत्रों को पढ़ा आईए देखते हैं चवथा सूत्र हमारा चवथा सूत्र है कारत धनोर अतियंत सायोगे अर्था जहां पर जिन सब्दों में समय और मार्द सूचक होता है जहां पर समय और मार्द सूचक सब्दाते हैं वहां पर कर्म कारक होता है उदाहरण के लिए हमारा जैसे मासम अधीते वहीने भर अढ़ता है मासम अधीते, महिने भर पढ़ता है, मासम कल्याणकारी, पूरा महिना कल्याणकारी है, मासम कल्याणी, मासम कल्याणी, पूरा महिना कल्याणकार है, क्रोशं कुटिला नदी, क्रोशं कुटिला नदी, एक कोश्टक नदी टेन ही है, मासम अधीते महीने भर पड़ता है, मासम गल्यारी पुरा महीना गल्यार कारक है, क्रोशं कुटिला नदी, एक कोश्टक नदी 15 है, एक क्रोशं परवता अर्फ्ति, एक कोश्टक परवत है, एकम, क्रोशम, पर्वता अर्थि एक कोश्तक पर्वत है यहाँ पर समय और मार्व सूचक दोनों सब्दाएं है इसलिए इसमें कर्मकारक का प्रयोग किया गया है नेक्ष सूत्र है हमारा उपान, वध्यांग, वश्चाह याणि वश्धात के पहले उप, अनू, अधी और आंग वश्धात के पहले उप, अनू, अधी और आंग सब्द आए तो महाँ पर कर्मकारक का प्रयोग होता है उसके आधार में दितिया विभक्ती होगी जैसे मोहना, ग्रहम, उपुबसाती उदाहरन के लिए आगे देखते हैं मोहना, ग्रहम, उपुबसाती उपुबसाती आनुबसाती आधिवसाती इसको इस प्रकार में लेख सकते हैं मोहना, ग्रहम, आवसाती आनुका मोहना, ग्रहम, आवसाती यहाँ पर वस धातु के पहले उपु, आनु, आधि और आंग सब्द आया है, इसलिए यहाँ पर कर्मकारक है इसके आधार में कर्मकारक यानि तितियाभिभक्ती का प्रयोग हुआ है चलिए देखते हैं, नेक्स सूत्र है हमारा अभिता, परिता, समया, निक्सा, भा, प्रतियोगे, आपी, दितियाभिभक्ती का नेक्स है हमारा अभिताह, परिताह, आईए देखते हैं, नमबर छेपे हैं हमारा आभिताह, परिताह, समया, निक्सा, हाँ, प्रतियोगे अभिताह, परिताह, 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 परि तरफ इसको ऐसे ही बता दे रहे हैं अभिता मतलब सब तरफ परिता मतलब चारो तरफ समया मींस निकट निक्षा मींस निकट और प्रति और हा का मतलब होता है की तरफ को या के लिए प्रति और हा का मतलब होगा की तरफ या को के लिए सब तरफ चारो और निकट की तरफ या को के लिए तो आईए इसका उदाहरण देखते हैं पहला उदाहरण है ग्रामम अभिताह परितो वा आमर विच्छा संती पहला उदाहरण देखते हैं ग्रामम अभिताह परितो वा आमर विच्छाह संती ग्रामम अभिताह परितो वा आमर विच्छा संती यानि की गाउं के सब तरफ चारो तरफ आमके विच्छ हैं अग्ला उदाहरण देखते हैं विद्यालायम निक्टा समयावा नदियस्ती विद्यालायम निक्षा विद्यालायम विद्यालायके विद्यालायम निक्षा विद्यालायम विद्यालायके विद्यालायम निक्षा विद्यालायम निक्षा विद्यालायम निक्षा विद्या व नदी अर्ती विद्यालैके निकट नदी है नट्ट है था प्रतियोगे अपी काजो है उदाहर्ण ब्याज्या हरिडाम प्रति अपस्चती ब्याग्रा ब्याग्रा हरिडाम प्रति अपस्चती यानी ब्याग्र ने हिरन को देखा ये है हमारा अभिता पड़ता समया निक्सा का उदाहरण चलिए नेक्स देखते हैं नंबर साथ पे है हमारा अंतरा अंतरहड युक्ते दितिया अंतरा अंतरेण युक्ते दितिया आईए देखते हैं अंतरा मतलब बीज में अंतरेण में बिना के योग में दितिया विभक्ती होती है अंतरा अंतरेण युक्ते दितिया जहां पर अंतरा और अंतरेण सब्व का प्रयोग किया गया हो वहां पर दितिया भी भगती होती है आईए उदाहरण देखते हैं जैसे अंतरा काम माम हरी उदाहरण देखते हैं अंतरा तो आम माम हरी यानि कि हरी हमारे और तुम्हारे बीच में हैं आप लोग इसको ध्यान से देख लिजिए नेक्स है अंतरेण हरी ना सुखम यानि कि हरी के भी ना सुख नहीं है ये हमारा हो गया अंतरा अंतरेण का उदाहरण इसको हम इटाकर आगे बढ़ रहे हैं उम्मीद करते हैं आप लोगों ने ध्यान चे इसको देख लिया होगा चलिए आई आगे देखते हैं अभी हमने पढ़ा अंतरा अंतरेण दितिया नेक्स सूत्र है हमारा अनुक्ते करमण दितिया नेक्स सूत्र है हमारा अनुक्ते अनुक्ते करमण दितिया अनुक्ते मतलब जो ना कहा गया हो यानी कि कोई भीकार अपनी इच्छा छे किया गया हो तो वहाँ पर करमकारत का क्रेव होता है जैसे रामा स्वाजनकम वन्दते इसका उदारण है अनुक्ते मतलब जो ना कहा गया हो वहाँ करमकारत का क्रेव होता है जैसे रामा स्वाजनकम वन्दते राम अपनी पिता जी को प्रणाम करते हैं यहाँ पर करनकारत का प्रेव हुआ है तो यह था हमारा करनकारत आज यहीं पर समात होता है नेक्स बीज़ाइब करते हैं